नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में बात करेंगे भारत के अंदर क्या मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, और कम नहीं बल्कि बहुत ज्यादा, हद से भी ज्यादा यहाँ पर कहा गया है कि हद से भी ज्यादा उल्लंघन किया जा रहा है भारत के अंदर मानवाधिकारों का। और ये दावा कर रही है एक अमेरिका की एक रिपोर्ट। तो हम इस अमेरिकी रिपोर्ट को एनालिसिस करने वाले हैं क्योंकि इस रिपोर्ट में बहुत गंभीर आरोप लगाए गए हैं भारत में मानवाधिकारों को लेकर, क्योंकि इसमें कहा गया है कि पुलिस जो है वो बिना ही किसी वारंट के अपने मनमानी ढंग से अपनी पावर का मिसयूज करते हुए लोगों को गिरफ्तार कर रही है, उन्हें डिटेन कर रही है, लोगों को पॉलिटिकल राइट नहीं है, लोगों को बोलने नहीं दिया जा रहा है। तो ये तमाम बातें जो है इस अमेरिकी रिपोर्ट में बोली गई हैं। और साथ ही साथ हम एक पॉइंट ऑफ व्यू भी यहाँ देखने वाले हैं जो हमारे देश के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं S Jaishankar जी के, जो उन्होंने बात बोली है, उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा है इस ह्यूमन राइट्स की रिपोर्ट के ऊपर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में आप लोगों को बता देता हूं कि कहाँ मिलेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर अमेरिकी विदेशी विभाग ने वर्ष 2021 में भारत में जो मानवाधिकार है उससे संबंधित एक आलोचनात्मक रिपोर्ट जारी की है। आलोचनात्मक मतलब बहुत क्रिटिकल, स्ट्रॉन्ग या फिर कहें क्रिटिसाइज करने वाली रिपोर्ट जारी की है। ये जो रिपोर्ट है वैसे हर साल जारी की जाती है, हर देश के हर देश के बारे में यहाँ पर जारी की जाती है। अमेरिकी कांग्रेस में प्रस्तुत की गई थी, जिसमें यहाँ पर बात की गई थी कि किसी देश में जो वो सिटीजन है, कोई सिटीजन है, तो वहां पर उसके सिविल राइट्स कैसे हैं, उसके पॉलिटिकल राइट्स कैसे हैं, उसके वर्कर जो है उसके राइट्स कैसे हैं, इन तमाम बातों का ध्यान रखा जाता है। और ये तमाम बातें universal declaration of human rights में भी होती हैं या फिर कहीं जो इंटरनेशनल एग्रीमेंट होते हैं उसके अंदर भी होती हैं। ये तमाम बातें वहां पर भी देखी जाती हैं। और केवल अमेरिका ने ही रिपोर्ट नहीं दी है, दिसंबर 2021 में भारत के जो होम मिनिस्ट्री होम मिनिस्ट्री के द्वारा विभिन्न राज्यों के अंदर जो मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है उससे संबंधित आंकड़े राज्यसभा में भी प्रस्तुत करवाए गए थे। खैर, आज की चर्चा हमारी ये नहीं है, चर्चा है अमेरिकी रिपोर्ट। इसमें कैसे क्रिटिकल या फिर कहें कि एक आलोचनात्मक रिपोर्ट है, कौन कौन से मुद्दों को इसमें हाईलाइट किया गया है उनको हम देखने वाले हैं। यहाँ पर सबसे पहले इन्होंने कहा है मनमानी गिरफ्तारी और नजरबंदी। इन्होंने कहा कि भारतीय कानून, जो भारतीय जो लॉ है, इंडियन लॉ है, वो मनमानी ढंग से किसी को गिरफ्तार या नजरबंदी ये करने पर रोक लगाता है। यानी कोई पुलिस अधिकारी किसी को अपनी मर्जी से पावर का मिसयूज करते हुए किसी इंसान को गिरफ्तार या डिटेन नहीं कर सकता है, इसके ऊपर रोक लगाई गई है क्योंकि वो इंडियन लॉ के अंदर लिखा गया है। लेकिन काफी सारी ऐसी घटनाएं हमारे सामने आई हैं, ये रिपोर्ट कह रही है कि जिसमें पुलिस ने गिरफ्तारी की न्यायिक समीक्षा को स्थगित करने के लिए विशेष सुरक्षा कानूनों का उपयोग किया है। मतलब इसका गिरफ्तार किया है और जो एक जुडिशियल रिव्यू होता है, जुडिशियल रिव्यू का मतलब किसी इंसान को अगर गिरफ्तार कर लिया गया है तो वो सही किया या गलत किया, इसकी एक तरीके से न्यायिक पुनर् मतलब कि समीक्षा की जाती है, रिव्यू किया जाता है, जहां पर राइट्स का भी ध्यान रखा जाता है उस सिटीजन का कि भाई तुम्हारे साथ गलत तो नहीं हुआ। वो जुडिशियल रिव्यू इन्होंने साइड में कर दिया है, विशेष पावर का यूज किया गया है यहाँ पर। और यहाँ बोला गया कि पूर्व परीक्षण निरोध मनमाना और काफी लंबा अवधि का था, जिस जो कभी-कभी दोषियों को दी गई सजा की से अवधि से भी अधिक था। इसका मतलब ये कि देखिए हमारे देश में काफी सारी चीजें हमारे सामने आती हैं जिसमें जेल में काफी सारे ऐसे लोग बंद हैं जिनके ऊपर अंडर ट्रायल यानी कि जिनके ऊपर मुकदमा चल रहा है और मुकदमा चलते चलते वो जेल के अंदर ही रह रहे होते हैं। जब तक उनका फाइनल रिजल्ट कोर्ट के द्वारा निकलता है उसमें सजा इतनी नहीं होती जितनी वो जेल में बिता चुका होता है अंडर ट्रायल के दौरान। तो ये काफी गंभीर इशू है, ये तो है वास्तव में। ये एक रिपोर्ट भी आई थी, खुद भारत सरकार ने भी इसके ऊपर चर्चा की थी। यहां पर बोला गया कि गोपनीयता का उल्लंघन, गोपनीयता का उल्लंघन की एक पेगासस वायरस है, पेगासस वायरस का यूज किया गया था, इस पर इल्जाम लगे थे गवर्नमेंट के ऊपर। कहा गया था कि जो सरकार है वो पेगासस मैलवेयर यानी पेगासस नाम का एक जो वायरस है रिपोर्टर्स के फोन में डाला जा रहा है ताकि उनके ऊपर निगरानी रखी जा सके, वो किससे बात कर रहे हैं, क्या चैट कर रहे हैं, क्या शेयर कर रहे हैं, इन तमाम बातों का वहां पर इनका नजर रखने के लिए इस पेगासस मैलवेयर का यूज किया गया था। ये मतलब कि काफी ज्यादा मुद्दा जो है वो पेगासस को लेकर हाईलाइट रहा था। और कहा गया था कि जो सरकारी अधिकारी हैं गोपनीयता यानी जो प्राइवेसी है उसका उल्लंघन कर रहे हैं जो पत्रकार हैं उनकी। यहाँ बोला गया है अगली जो पॉइंट है इसमें स्वतंत्र अभिव्यक्ति और मीडिया पर प्रतिबंध। इसमें कहा गया है कि रिपोर्ट में काफी सारे ऐसे उदाहरण हमें देखने को मिले हैं जिसमें सरकार और जो सरकार के करीबी हैं, जो भी सरकार की आलोचना करते हैं तो उनको दबाने की कोशिश की जाती है। जो मीडिया आउटलेट्स हैं उन पर दबाव डाला जाता है, उन्हें परेशान किया जाता है, उनकी ऑनलाइन ट्रोलिंग की जाती है। ये ऑनलाइन ट्रोलिंग अगर आप अगर ट्विटर पर एक्टिव रहते हैं तो आपको समझ में आएगा कि क्या बात हो रही है। मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ लेकिन मैंने ऐसी कोई ट्रोलिंग देखी नहीं है। हाँ, दोनों साइड से जरूर होती है, अपोजिशन की भी हो रही होती है और जो गवर्नमेंट के अंदर उनकी भी हो रही होती है। ये सारी चीजें चल रही होती है। मुझे ये समझ नहीं आया कि पर्टिकुलर किसकी बात कर रहे हैं। अगर एक मीडिया वन करके एक चैनल है उसको बंद किया गया है तो जहां पर सरकार का पॉइंट ऑफ व्यू बात करें तो उस मीडिया वन में जो केरला का है उसमें बात थी कि वो भारत की सीक्रेट को बाहर भेजने की या फिर कहीं कि वो ऐसी चीजें दिखा रहा था जो नहीं दिखानी चाहिए, जो सिक्योरिटी के खिलाफ थी भारत में, इसलिए वहां पर उसको बंद किया गया। काफी सारी चीजें की जा रही हैं भारत सरकार के और वहां पर उनका एक पॉइंट ऑफ व्यू भी दिया जा रहा है कि क्या रीजन है बंद करने के। तो मुझे ये समझ नहीं आया ये रिपोर्ट यहाँ पर कहना क्या चाह रही है। अगला इसमें बोला गया कि इसमें फरवरी 2021 के सरकार के आदेशों का भी विस्तृत विश्लेषण किया गया है, जबकि आपको पता है कि कृषि कानून थे जिसमें बाद में निरस्त यानी उसको खत्म कर दिया गया था, उसके खिलाफ जैसे विरोध प्रदर्शन हुए थे। तो इसमें कहा गया कि काफी सारे पत्रकार हैं उनके अकाउंट्स को ब्लॉक कर दिया है, ब्लॉक कर दिया गया, ऐसे निर्देश दिए गए थे गवर्नमेंट के द्वारा। तो गवर्नमेंट यहाँ पर आवाज दबाने की कोशिश कर रही है। ये इस रिपोर्ट में बोलना है किसको लेकर, कृषि कानून को लेकर। मैं हैरान हूं ये चीज देखकर कि उस वक्त अगर आप देखेंगे तो आ, काफी सारी चीजें ऐसी हो रही थी ट्विटर पर, ऐसे भड़काऊ भड़काऊ ट्वीट दिए जा रहे थे ताकि लोगों को भड़काया जा सके, दंगा भड़काया जा सके। तब वहां पर बहुत सारे ट्वीट डिलीट करवाए गए थे गवर्नमेंट की तरह और बहुत सारे ब्लॉक जो हैं वो, वो बहुत सारे अकाउंट जो हैं वो ब्लॉक करवाए गए थे। वो तमाम बातें जो हैं वो कहीं ना कहीं भारत की सुरक्षा से रिलेटेड थी, वो तब करवाई जा रही थी। अब इन्होंने उस मुद्दे को पकड़ लिया, अपना पॉइंट उसके अलावा नहीं रखा कि क्यों करवाई गई, क्या भाई उनको बोलने नहीं दिया गया। आपको पता है कि लाल किले पे जो चीजें हुई हैं हमारे देश की, कितनी दुर्भाग्यवश थी वो चीजें, तो इससे भी ज्यादा हो सकती थी अगर गवर्नमेंट ने एक्शन ना लिया होता, ऐसे ऐसे ट्वीट ना डिलीट करवाए होते, ऐसे ट्विटर अकाउंट। आपको पता है कि एक रिपोर्ट वहां पर आई थी, आ, मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा, वो ग्रेटा थनबर्ग जो हैं उनके द्वारा कहा जाता कि कुछ चीजें ऐसी यहाँ पर, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, वैसा कुछ निकल के आ रहा था, बहुत कंट्रोवर्सी उस वक्त रही थी। तो ये बात बोली जा रही है उस रिपोर्ट का यहाँ पर नाम नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं भारत को आप देखेंगे ना, ये सारी तमाम चीजें वो कहीं ना कहीं भारत की छवि को बदनाम करने के लिए की जाती हैं। अभी मैं आपको S Jaishankar प्रसाद जी का भी आपको पॉइंट ऑफ व्यू सुनाऊंगा, उन्होंने कहा है इस रिपोर्ट के बारे में। साथ ही साथ इसमें कहा गया कि संघ की स्वतंत्रता, एक जो ये एमनेस्टी इंटरनेशनल India पहले भारत में एक ये एनजीओ है, पहले भारत में हुआ करती थी, लेकिन अब नहीं है, अब नहीं है क्योंकि ये अपना बोरिया बिस्तर लेकर भारत से चली गई। रीजन ये, भारत सरकार ने इस एमनेस्टी इंटरनेशनल से पूछा कि आपके पास जो बाहर से जो पैसा आ रहा है ना, ये जो डॉलर में रुपयों में जो भी आपके पास जो करेंसी आ रही है, आप ना हिसाब दे दीजिए हमको, यानी एमनेस्टी इंटरनेशनल अपना सारा हिसाब दीजिए कि आपको पैसा कौन भेज रहा है, क्योंकि आप तो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन हो ना, आप तो भलाई कर रहे हो, आप भलाई कर रहे हो तो आप अपनी रिपोर्ट तो दे सकते हो ना कि आपने कितना पैसा लिया, कहाँ लिया और कहाँ पर आपने खर्च कर दिया। तो ये तमाम बातें तो आपको बतानी चाहिए, लेकिन भाई साहब एमनेस्टी इंटरनेशनल India ने बताया ही नहीं, इन्होंने बताया ही नहीं, तो गवर्नमेंट ने इनके अकाउंट को फ्रीज कर दिया, ईडी ने इनके अकाउंट को फ्रीज कर दिया, यानी आप पैसा नहीं निकाल सकते। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल यहाँ से बोरिया बिस्तर लेकर चली गई और इसका एफसीआरए लाइसेंस जो है वो भी खत्म कर दिया गया। तो बोला गया कि देखिए यहाँ पर भारत के अंदर एनजीओ को काम नहीं करने दिया जा रहा। भाई साहब यहाँ पर सरकार ने पूछा था कि आप यहाँ पर काम जो कर रहे हो वो पैसा आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है। ऑब्वियसली भारत सरकार पूछेगी, उनका हक है। अब बाहर का एनजीओ, भारत की थोड़ा ना एनजीओ जो आपसे भैया प्यार मोहब्बत, देखिए जो भी भारत की है तब भी उनसे पूछा जाएगा पैसा कहां से ले रहे हो। भारत सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है अगर वो कहीं पैसा ऐसी जगह से आ रहा है जो नहीं आना चाहिए, कोई ब्लैक मनी को व्हाइट मनी की करने की कोशिश कर रहा है, कोशिश कर रहा है, तो इन तमाम बातों का तो ध्यान रखा जाएगा। लेकिन America है, उन्होंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू रख दिए, क्योंकि हर एक को आज़ादी है पूरी दुनिया के अंदर अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखने के, तो उन्होंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखे हैं।
अब आगे चलते हैं। देखिए मानवाधिकारों का मतलब क्या होता है? देखिए सिंपल सरल भाषा में बात करें तो मानवाधिकारों का मतलब होता है कि जाति, लिंग, राष्ट्रीयता, भाषा, धर्म या किसी भी अन्य आधार पर आप भेदभाव नहीं करेंगे, सबको एक समान समझेंगे और एक समान समझते हुए सबको जीवन की और जीवन की स्वतंत्रता होनी चाहिए, उनके जीने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, साथ ही साथ उनको स्वतंत्रता होनी चाहिए कि वो अब खुले घूम सकें, गुलामी नहीं, यातना से मुक्त उनका अधिकार होना चाहिए, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार होना चाहिए, काम और शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार होना चाहिए। और साथ ही साथ मानवाधिकारों से रिलेटेड नेल्सन मंडेला ने भी बात बोली थी कि अगर लोगों का मानवाधिकार उनसे छीना जा रहा है, उनको नहीं दिया जा रहा, तो कहीं ना कहीं ये मानवता को चुनौती देने वाली बात आ जाती है। अब क्या भारत के अंदर मानवाधिकारों से रिलेटेड कोई प्रावधान है? बेशक है। हमारे देश में अगर आप मौलिक अधिकार देखें 12 से लेकर 35 तक, जहां पर हम डिफरेंट डिफरेंट राइट्स की बात करते हैं, Fundamental Rights की बात करते हैं, जिसमें इक्वालिटी की बात करते हैं, जिसमें हम फ्रीडम की बात करते हैं, जिसमें हम बात करते हैं शोषण के विरुद्ध अधिकार की, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार बात करते हैं, हम संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार बात करते हैं, संवैधानिक उपचारों के अधिकार की बात करते हैं, तमाम चीजें जो है वो आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक हमारे Fundamental Rights में दी गई हैं। इसके अलावा जो एक गवर्नमेंट है या फिर कहीं एक जो देश है वो अपने नागरिकों के साथ कैसे ट्रीट करेगा, यानी जिसको कहते हैं directive principle of state policy, state की यानी कि जो देश की वो नीति कैसे होनी चाहिए, तो इसके बारे में बात की गई आर्टिकल 36 से लेकर 51 तक, जिसमें बोला गया है कि इसमें सामाजिक सुरक्षा का अधिकार होगा, काम का अधिकार होगा, रोजगार के चयन का अधिकार होगा, बेरोजगारी के विरुद्ध सुरक्षा का अधिकार होगा, समान काम और समान वेतन का अधिकार होगा, मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार होगा, मुफ्त कानूनी सलाह का अधिकार, ये तमाम बातें जो हैं यहाँ पर इसमें रखी गई थी। और मौलिक अधिकार plus directive principle of state policy, ये एक तरीके से संविधान की आत्मा है। ये दोनों एक साथ मिलकर, अरे कहाँ गए भैया, चल रहे हो नहीं चल रहे हो? हाँ, मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निदेशक तत्व, ये तीनों मिलकर, सिद्धांत मिलकर, ये दोनों मिलकर क्या करते हैं, आत्मा का काम करते हैं संविधान की। हमारे देश में स्टैच्यूटरी जो प्रोविजंस हैं उसके बारे में बात करें तो देखिए, एक protection of human rights act 1993 में, जिसको अभी हाल फिलहाल में 2019 में अमेंडमेंट किया गया था, जो कहता है कि केंद्रीय स्तर के ऊपर राष्ट्रीय मानवाधिकारों का गठन, गठन किया जाए, जो मार्गदर्शन करेगा संविधान के, संविधान में जो मौलिक अधिकार दिए गए हैं उनका संरक्षण करेगा, साथ ही साथ जो राज्य के अंदर मानवाधिकार आयोग है उनका मार्गदर्शन करेगा कि मानवाधिकारों का उल्लंघन नहीं होना चाहिए, कैसे इससे बचाया जा सकता है। साथ साथ जो protection of human rights act है उसके सेक्शन नंबर 2 clause D sub clause D के अंदर, clause 1 sub clause D के अंदर बात बोली गई है। जैसे हमारे संविधान में गारंटी दी जाती है कि हर जो Fundamental Rights को लेकर हमारे संविधान में गारंटी दी जाती है, सेम यही बातें जो है वो इस पी एच आर एस में, पी एच आर ए के अंदर परिभाषित की गई हैं। इसके अलावा जो भारत ने कहा था कि वो मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा, इसमें मतलब कि यहाँ पर मानवाधिकार इसमें भारत जो था इसमें एक्टिव रोल प्ले किया था या एक्टिव पार्ट लिया था इस ड्राफ्टिंग के अंदर universal declaration of human rights में, जिसमें 30 राइट्स की या फिर कहेंगे फ्रीडम जो है यहाँ पर इंक्लूड किए गए थे, जिसमें आती है सिविल पॉलिटिकल राइट्स, इसके अलावा life, liberty, free of speech, privacy, economy, social, culture rights, इन तमाम राइट्स की यहाँ पर बात की गई थी। हेल्थ और एजुकेशन से रिलेटेड यहाँ पर बात की थी, की गई थी। ये 30 अधिकारियों की इसमें बात की गई। ओके, अब बात करें S Jaishankar जो हमारे देश के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं, उन्होंने क्या कहा। देखिए अभी वार्तालाप चल रही थी India यूएस की 2+2 डायलॉग चल रहा था, जिसमें क्या था, इस साइड हमारे जो हमारे देश के S Jaishankar ये थे और जो अमेरिका के थे Antony Blinken ये बैठे थे। बात हो रही थी कि भाई मिलिट्री, पॉलिटिकल मिलिट्री की अफेयर्स के ऊपर बात थी, लेकिन ये भाई साहब Antony Blinken ये बोले कि भारत के अंदर देख रहे हैं हम Human Rights का उल्लंघन हो रहा है। तो S Jaishankar जी ने बहुत ज़बरदस्त जवाब दिया। उन्होंने कहा कि बात तो अभी फ़िलहाल Human Rights की हम कर भी नहीं रहे हैं, तो यहाँ पर उसकी बात करने का कोई लॉजिक बनता नहीं है। और जो हमें ये पाठ पढ़ा रहे हो ना कि हमें Human Rights के ऊपर एक बार ना अपने गिरेबान पे भी हाथ झांक कर देख लो कि तुम कितने पानी में हो। ये सीधी बात इन्होंने बोल दी, क्योंकि इन्होंने कहा कि हम भी आपके ऊपर नज़र रख रहे हैं। भाई अमेरिका भारत के ऊपर अगर नज़र रख रहा है तो भारत जो है वो अमेरिका के ऊपर भी नज़र रख रहा है कि आपके यहाँ क्या हो रहा है, आप कितना अच्छे से Human Rights को कंट्रोल कर रहे हो। क्योंकि अभी हाल फिलहाल में अगर आप देखे होंगे या आपने न्यूज़ सुनी होगी तो अमेरिका के अंदर जो सिख कम्युनिटी है उनके लोगों के ऊपर जैसा बर्ताव किया गया है, उनको मारा गया है, तो यहाँ पर बोला गया कि हम भी देख रहे हैं कि आप कैसा आप कैसा चीज़ें कर रहे हो। तो बहुत डिप्लोमेटिक स्ट्रॉन्ग है S Jaishankar जी। और 1995 के, 1955 के अंदर इनका जन्म हुआ था, आईएएस थे, फिर बाद में रिटायर हुए, इनको राज्यसभा से मनोनीत करके मिनिस्टर बनाया गया है। तो बहुत ज़बरदस्त इनकी एक बायोग्राफी है, बहुत सीखने को हमसे, हमें सीखने को मिलता है इनसे। तो ये तो थी Human Rights से रिलेटेड एक रिपोर्ट जो अमेरिका ने अपनी तरफ से यहाँ पर पेश की है। हर कोई हमारे देश को लेकर व्यू बनाता रहता है। खैर, उम्मीद करता हूँ कि तमाम बातें आपको समझ में आ गई होंगी। आ, समझ में आई हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर कर सकते हैं चैनल को भी और वीडियो को भी। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ कि पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.